नमस्कार देनिक जगत दूज में आपका स्वावत है इस समय बड़ी खबर साहरानपूर से निकल कर सामने आ रही है साहरानपूर पुलिस ने आनलाइन ठगी करने वाले अंतराश्टिय गिरों के दस दस्य को विरपतार किया है पकड़े गई सभी आरोपी आनलाइन ठगी करके लोगों का बेकूप बना कर उनसे पैसे लूटते थे पकड़े गई आरोपीों में एक महिला भी सामिल है और इनमें से दो आरोपी नेपाल के रहने वाले हैं यह सभी आरोपी बोले वाले लोगों को सरकारी योजना का लाब दिलाने का चांसा देकर उनसे आधार काड़, पैनकाड़ और रन्ने दस्तावाज ले लेते थे बाद में इन दस्तावाजे से भर्जी सिम लेते थे और इसके बाद उन सिम पर पेटियम अकाउट खोल कर उन्हें दिल्ली के एक इंटरनेसल गिरह को पेश दिया करते थे सभी आरोपिय से पूछताज के बाद सारण पर पुलिस ने 1400 पेटियम अकाउट को पलाव कर दिया है उसके वज़ में इनको करीब 6000 रूपाय का मिलता है एक सिम काड के लिए तो इस तरग का करके वो फर्जी नाम से जो सिम काट तयार कर लीते हैं इसके जरीए यह अपना फ्रॉड की दंला सुरू कर रखे इसमें तमाम जो टाइब का फ्रॉड कारिक करते हैं जिसमें सट्टा है इसमें आनलाइन बिडिंग है तो इस तरह का इन्होंने जो तमाम चीजे अभी विश्चुत जांच में और भी चीजे निकल के आ जाएगी तो इसमें 10 लोगों का गिरपतारी हुई है और 10 लोगों के गिरपतारी से जो अलग-अलग मुल्जिमों के इसमें करीब 344 सिम बरामद हुए है और 25-24 मोबाइल फोन बरामद हुए है एक कंप्यूटर, प्रिंटर, स्कानर और जो रजिस्टर है रजिस्टर में जो मेंटेन करते हैं उसका वो मिले हैं लेजर मिले हैं और जो पेटिय लाक रुपाए नगद मिले हैं और विवेचना के जो जांच के दवरान हम लोगों ने अभी तक 1400 पेटियम अकाउंट सीज करवाये गये हैं उनको अभी विवेचना के दवरान और उसमें से 53 लाक रुपीज अभी सीज करवाये गया है वो अभी जिस अकाउंट में थे उस अकाउंट में हमने उसमें लिखापड़े करके सीज करवाये गये हैं और इसमें अभी विश्तरुत जांच होना विश्तरुत विवेचना होना बकी है और तमाम जो इन लोगों को पुलिश इरातत में लेके पूछताच भी करेंगे और इसमें जिदने भी जो जुड़े इसमिल लोग इसके बारे में विश्तरुता रूप से जनकारे करके उन सभी के कुलाब करवाई कर ने का तैयारी की गई है तीम है गटित किए गए हैं कि और भी अन्य जो शामिल लोग है उनका उनका गिरपतारि के लिए और भी जो और विश्तरुता ने